कांग्रेस ने लोकसभा में सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस दिया है, जिसे एनडीए और इंडिया की पहली लड़ाई के रूप में देखा जा सकता है। क्या विपक्ष ने 2024 के लिए चुनाव के लिए पीएम मोदी की पिक्चर तैयार कर दी है? देखते हैं रिपोर्ट में।
2024 के लोकसभा चुनावों में अब ज्यादा वक्त नहीं है तो केंद्र की सरकार को कटघरे में खड़ा करने का विपक्ष कोई मौका नहीं छोड़ना चाहता। कांग्रेस ने लोकसभा में सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव को नोटिस दिया है, जिसे एनडीए बनाम इंडिया की पहली लड़ाई के रूप में देखा जा सकता है। वैसे विपक्ष के अविश्वास प्रस्ताव से केंद्र की सरकार पर कोई असर नहीं पड़ेगा। लोकसभा में बीजेपी के पास पर्याप्त संख्या बल है। एनडीए के मौजूद वक्त में लोकसभा में कुल 325 सदस्य हैं, जबकि अविश्वास प्रस्ताव के समर्थन में वोट करने वालों की संख्या 126 तक ही सिमट जाती है। यही वजह है कि अविश्वास प्रस्ताव को लेकर बीजेपी बेफिक्र है, लेकिन पिछले इतिहास को देखा जाए तो ये दाव विपक्ष को ही भारी पड़ सकता है। 26 जुलाई 2023 को कांग्रेस की तरफ से लाए गए अविश्वास प्रस्ताव की बात करें तो पिछले ट्रेड को देखते हुए ये भी माना जा सकता है कि कहीं न कहीं विपक्ष ने 2024 के चुनाव के लिए खुद प्रधानमंत्री मोदी के लिए पिच तैयार कर दी है। Bureau report, GSTV.